हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूं आपका हमारी एक और नई वीडियो में। आज हम जानेंगे कि pregnancy के दौरान bleeding kyu hoti hai. वैसे तो pregnancy में खून बहना काफ़ी नॉर्मल हो सकता है, पर कई बार ये नॉर्मल ना होकर मिसकैरेज का शुरुआती लक्षण भी हो सकता है। वैसे pregnancy के समय आपके पीरियड्स बंद हो जाते हैं, खून बहना भी बंद हो जाता है, पर कंसीव करने के बाद कुछ हफ्तों तक बहुत सी महिलाओं को हल्का खून या फिर खून के धब्बे आते हैं, जो कि नॉर्मल है। ऐसा लगभग 25% महिलाओं में देखा जाता है। पर कभी-कभी इस प्रकार pregnancy में खून बहना गर्भपात की शुरुआती का लक्षण रहता है और pregnancy में खून बहने के कई कारण हो सकते हैं। गर्भावस्था में खून बहने का पहला कारण है इम्प्लांटेशन Bleeding, क्योंकि जब एक फर्टिलाइज अंडा यूट्रस के पास आता है तो हल्का खून बहता है और नॉर्मली ये पीरियड साइकिल के टाइम पर होता है, जिस कारण कई बार महिलाओं को पहले से ये मालूम नहीं रहता है कि वो प्रेग्नेंट है और इस खून को वो पीरियड साइकिल का खून समझ बैठती है। इसके अलावा pregnancy में कुछ खास हार्मोन्स पीरियड्स को होने से रोक देते हैं, जिस कारण pregnancy में पीरियड्स नहीं होते। पर कई बार हार्मोन्स पूरी तरीके से तैयार नहीं होते हैं और इसी वजह से pregnancy में मेंस्ट्रुअल साइकिल के समय यानी गर्भधारण के चौथे, आठवें या बारहवें सप्ताह में हल्का या ज़्यादा खून आता है और पीरियड्स की तरह ही इसमें दर्द होता है और ऐंठन होता ही है। ऐसा नॉर्मली तीन माह के गर्भ तक होता है, क्योंकि इसके बाद ओवरी की जगह प्लेसेंटा हार्मोन बनाना स्टार्ट कर देता है। पर कुछ महिलाओं को पूरी pregnancy के दौरान खून का बहना जारी रहता है या फिर भी वे तंदुरुस्त बच्चे को जन्म देती हैं। इसके अलावा अगर गर्भ में भ्रूण की मौत हो जाती है तो उस कारण भी pregnancy में खून बह सकता है। ऐसी स्थिति पूरी pregnancy के दौरान कभी भी हो सकती है। भ्रूण की मृत्यु यानी गर्भपात के कई कारण हो सकते हैं। ऐसा यूरिनरी या यूट्रस में इन्फेक्शन से हो सकता है, बॉडी में पानी की कमी की वजह से हो सकता है या फिर चोट लगने की वजह से भी हो सकता है। इसके अलावा भारी सामान उठाना, गलत तरीके से रिलेशन बनाना, मानसिक तनाव के कारण भी गर्भपात की संभावना होती है। इसके अलावा अस्थानिक गर्भावस्था यानी एक्टोपिक pregnancy में खून का आना और ऐंठन होती है। जब एक फर्टिलाइज अंडा गर्भाशय के बाहर या फैलोपियन ट्यूब में इम्प्लांट होता है तब उस स्थिति को एक्टोपिक pregnancy कहते हैं। इस स्थिति में जब अंडा बड़ा होता है तो कई बार फैलोपियन ट्यूब फट जाता है और इसी वजह से खून बहता है। ये स्थिति बहुत ही गंभीर होती है। इसके अलावा जब भ्रूण सही तरीके से विकसित नहीं हो रहा हो पर प्लेसेंटा बनने वाली कुछ कोशिकाएं बढ़ना जारी रहती हैं, तब इस स्थिति को मोलर pregnancy कहते हैं। इस स्थिति में भी खून का बहना हो सकता है। इसके अलावा pregnancy में यूट्रस का फटने के कारण क्या होता है?
कभी-कभी डिलीवरी से पहले या डिलीवरी के समय यूट्रस फट जाता है, जिस कारण गर्भ का भ्रूण पेट की ओर खिसक जाता है। ये स्थिति प्रेग्नेंट महिला और बच्चे दोनों के लिए ही खतरनाक होती है। इस स्थिति में भी खून बहता है। इसके अलावा pregnancy के दौरान रिलेशन बनाने के कारण भी खून बह सकता है, जो कि नॉर्मल सिचुएशन होती है। लेकिन अगर आपको pregnancy के दौरान खून का बहना शुरू हो जाता है तो जल्दी ही आपको अपने डॉक्टर से कांटेक्ट करना चाहिए, उनसे सलाह लेनी चाहिए। वो मेडिकल जांच करके ये बताएंगे कि ये Bleeding सामान्य स्थिति है या गंभीर। फिर डॉक्टर के निर्देशानुसार ज़रूरत हो तो उचित इलाज कराना चाहिए। इसके अलावा इस दौरान आपको आराम करना चाहिए और ताकत लगने वाला कोई भी काम नहीं करना चाहिए। आपको इस टाइम रिलेशन नहीं बनाना चाहिए और पैड का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। साथ ही शरीर में पानी की कमी नहीं होने देनी चाहिए। इसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना चाहिए। फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करती हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। अगर आपके पास कोई सवाल है तो हमसे ज़रूर पूछें। हम वीडियो लाइव होने के एक घंटे के अंदर आए सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।